राफ्टिंग के दौरान रिश्रिकेश में ये परिया टकूं और गाइड के बीच मारपीट हो रही है लक्षमर जूला इलागे में राफ्टिंग करते वक्त यह लोग आपस में भिड़ गए और जिसके बाद एक दूसरे पर चपकू से हमला करने लगे रिश्रिकेश में गंगा ने दिके बीचूं बीच हुए संगामी की पूरी खटना हम आपको दिखा रहे हैं रिश्रिकेश में इन दिनों रोजाना हजारू परियतक ग्राफ्टिंग का मजा लेने गंगा के थिनारें पहुश रहे हैं अलग-लग राज्यों से आने वाले लोग यहां आते हैं लेकिन कई बार ऐसा होता है कि परियतक ग्राफ्टिंग कंपनी के इंतजामों को लेकर शिकायत करते हैं तो ऐसे में विवाद भी होता है वहीं दूसरी तरफ अधिकांश बार देखा जाता है कि परियतक मौज मस्ती के चकर में गाइड को ही परिशान करने लगते हैं जिस वज़े से इस प्रकार की घटनाए हो रही हैं लेकिन ऐसे में कई बार परियतकों को परिशानी उठानी पड़ रही है वही कल रिशिगेश में राफ्टिंग के दौरान जो विवाद हुआ है उसकी वज़़ा फोटो शूट बताई जा रही है गंगा में राफ्टिंग के दौरान गोप्रो कैमरे के जरिये गाइड परियतकों के साथ गंगा की लहरू और उसके रोबांच को शूट दरते हैं इसके लिए वो परियतकों से पैसे भी लेते हैं लेकिन अगर परियतक और गाइड के भी सामान जिस से ना हो तो ऐसे भी बात पैदा हो जाता है उत्राखन तक के लिए रिशिगेश सेक्रेशन गोविन गंसवाल के लिपॉर्ट कि अंगर तक के लिए बाता है